जिन लोगों को मूँ से दुरगंद आती है उन लोगों को घरेलू ही एक नुस्खा में बताना चाहूंगा बहुत ही अच्छा है अनार के छिलके लेकर के आप उसको छाया में सुखा ले कपड़ा रखे उसपे सीधी धूप भी ना लगे स्वीधी धूप लगने से जड़ी भूटियों का कई वार असर बहुत कम हो जाता है इसलिए सीधी धूप ना लगे लेकिन थोड़ी दर दूप में भी रख दिया उसको कपड़ा डालके तो वह सूख जाएगा दो चार दिन में अनार का छिलका उसको पीस लें घर में बेशक बजार से पिसवा लें कैसे भी करके पिसवा के पाउडर को आप एक ग्राम की मत्रा में ज्यादा नहीं लेने के जूरू होती एक ग्राम पांच ग्राम का एक चमच होता है नॉर्मल जिसको आप बोलते हैं तो उसमें से भ अफते लगातार इसको ले ले अनार के छिलके से मूँ से जो दुरगंद आती है उपर की तरफ जो बास मारता है श्रीर तो वो अपने आप खतम हो जाएगी इससे आज फिलहाल इतना ही नमस्कारम लालालाला